ओके, नमस्कार दोस्तों, अ, तीन चार दिन एग्जाम को रह चुके हैं CA-Foundation के, और उस वक्त बहुत ही इंपॉर्टेंट बात लेके मैं आपके साथ जुड़ चुका हूं। जैसे कि आप पीछे देख रहे हो टाइम से रिलेटेड बात, लेकिन मैं इस लेक्चर में आपको ये नहीं बताने वाला हूं कि इस तीन दिन को कैसे मैनेज करना है। मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि पेपर में जो तीन घंटे में बहुत सारी चीज़ें होने वाली है ना, जो इतने सालों के एक्सपीरियंस से मुझ तक बातें पहुंचती है, बच्चे मेन एग्जाम में गलतियां करके आते हैं और फिर बोलते हैं अरे सर ऐसे हो गया। अगर शायद पहले हमें कोई बता देता तो हम शायद उस सिचुएशन में खुद को हैंडल कर लेते, बट तब शायद ये वर्ड यूज करके कोई मतलब नहीं होता क्योंकि टाइम निकल गया होता है। तो दोस्तों जैसे ही आप जब भी फ्री हो, राइट, देख लेना पूरा वीडियो जितने भी मिनट्स का रहेगा, आपको इसका बेनिफिट होगा, ये मेरी गारंटी है। कुछ बातें मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा जिससे आप एग्री करोगे हंड्रेड परसेंट कि सर पिछले दो साल में जैसे आपका इलेवेंथ कॉमर्स शुरू हुआ, क्योंकि मैं ऐसे मानता हूं कि मेजोरिटी बच्चे इस CA-Foundation अटेम्प्ट में वो है जिन्होंने लास्ट ईयर बोर्ड एग्जाम जिनका हुआ था और अब छह महीने के प्रिपरेशन पे वो ये वाला अटेम्प्ट देना चाहते हैं, राइट। कुछ बच्चे जो इलेवेंथ ट्वेल्थ में इसी पिछले दो साल में कोविड टाइम में आए तो ऑनलाइन एग्जाम, ऑनलाइन क्लासेस, इसकी वजह से लिखने का जो स्पीड है वो ऑलरेडी बहुत कम लेवल पे आपको समझ चुका होगा। और उस वक्त सीए जैसे एग्जाम के पेपर तीन घंटे में कंप्लीट करना ये सबसे बड़ा टास्क होता है। और इसी से रिलेटेड मैं जो डिस्कशन करने वाला हूं ना वो तीन घंटे का, ध्यान से सुनिए कि क्या चीजें शायद आपको वहां पे जो मैं बोल रहा हूं वो आप तब अगर हुई तो संभाल लेना, बस पैनिक सिचुएशन में वो गलतियां मत करना जो बहुत सारे बच्चे करके आते हैं। शायद मैंने भी की थी मेरे सीए इंटर के एग्जाम के वक्त। ध्यान से सुनना। क्या पहली बात आप लोगों ने मॉक टेस्ट दी? अगर दी होगी मॉक पेपर जो एक सीए इंस्टीट्यूट लेता है, अगर दिए तो आपको समझ गया होगा कि सर अकाउंट्स का पेपर कंप्लीट ही नहीं हो रहा है। लॉ में तो भी थियरी चलो एक वक्त तक हम मैनेज कर लेते हैं, मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें हमें 120 मिनट्स में 100 एमसीक्यूज को सॉल्व करना है, और इकोनॉमिक्स में फिलहाल बहुत टाइम मिल जाता है, उसकी कोई बात नहीं है। तो दो पे, तीन पेपर है जहां पे आपको टाइम मैनेजमेंट का इशू आएगा। सबसे पहला accounts, mathematics and law. Law में भी ठीक है लेकिन अकाउंट सबसे ज्यादा और मैथ्स। क्या बताना चाहता हूं ध्यान से सुनिएगा। पहले तो ये चेक कीजिए एक पेपर सॉल्व करके कितना टाइम लग रहा है। दोस्तों हमेशा अपने उस तीन घंटे को बोलते हैं ना कि first gear, second gear, third gear, ऐसे वाली में बात में अगर मैं समझाना चाहूँ तो डिवाइड कीजिए तीन सेक्शन में। अगर दो बजे पेपर मिल रहा है तो दो से तीन, तीन से चार, चार से पांच, कैसे वो तीन घंटे का मैनेजमेंट है? क्या सौ मार्क्स का पेपर कंप्लीट हो पाएगा क्या? बहुत बड़ा सवाल है। मैं आपको कहता हूं कि मेजोरिटी बच्चों का कंप्लीट नहीं होता, seventy to eighty marks max to max complete होता है अगर सारे क्वेश्चन सही अटेम्प्ट कर रहे, टैली करना चाहते हैं तो।
सुन लो। तो शायद आपका भी अगर 70-80 मार्क्स का पेपर अटेम्प्ट हो तो पैनिक मत होना। हो सकता है कि वो 20 मार्क आपको आ रहे हो बट वो टाइम ही अलाउ नहीं किया, क्योंकि आपने शायद एनपीओ में ज्यादा वक्त दे दिया। एक मार्क्स के लिए 1.8 मिनट ऐसा कैलकुलेशन बच्चा करके चलता है, राइट। एनपीओ टैली करते करते आपका जो भी प्रोप्राइटरशिप फाइनल अकाउंट है वो बनाते बनाते आपको समझ में ही नहीं आया, टाइम पे ध्यान ही नहीं दिया, और सर तीन घंटे में कुछ बच्चे सिर्फ 40-50 मार्क का अटेम्प्ट करके आते हैं और फिर पहले ही पेपर के बाद गिव अप कर देते हैं। ये ये गलतियां हैं मालिक, अपने आप को पहचानो, एटलीस्ट एक पेपर सॉल्व करो। और मैं कहता हूं कि 70 से 80 मार्क का अगर आपका एक्यूरेट पेपर सॉल्व होता है तो भी आपने कुछ गलत नहीं किया है। मैं चाहूंगा कि आप सब 100 मार्क्स का पेपर सॉल्व करें, लेकिन अकाउंट्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जहां पे आपको उस मोमेंट पे अगर थोड़ा भी एडजस्टमेंट इधर उधर हो गया तो हो सकता है शायद टैली ना हो। और आप देखो टाइम को, आपने कुछ पूरा एक घंटा एक बारह मार्क्स के सम के लिए दे दिया तो नहीं चलेगा, आपको मूव ऑन होना पड़ेगा। ये चीजें बच्चे गलतियां की है बच्चों ने, एक एक सवा सवा पौन घंटा उस पर ही दे दिया जो सम टैली नहीं हो रहा था। और बाद में शायद एवरेज ड्यू डेट ऐसे कुछ इशू ऑफ शेयर वाले छोटे छोटे सम थे जिनका जिनको कम टाइम में ज्यादा मार्क्स मिलने वाले थे, लेकिन वो उस तक पहुंचे ही नहीं। पेपर का फॉर्मेट देखिए, अकाउंट में पैनिक होना नहीं है। 70-80 अच्छी बात है, 100 ट्राई करेंगे, हुआ तो बहुत बेस्ट है, लेकिन नहीं हुआ तो आप फेल नहीं हो। और गलती से सपोज एनपीओ मेरा पूरा दोनों साइड टैली नहीं हुआ तो जीरो मार्क्स है क्या? नहीं सर, कुछ ना कुछ पोस्टिंग के मार्क्स मिलते हैं, बिल्कुल डरने का नहीं और पैनिक होकर गिव अप नहीं कर देने का उन तीन घंटों में। पहले एक घंटे में स्ट्रेटेजिकली जाओ भाई, थर्टी मार्क्स भी अगर अच्छे से होता है जो आपको आ रहे हैं उस क्वेश्चन को ऑप्ट कीजिए, मतलब वो टैली हो या फिर तुमको लगे कि नहीं सर तीस में से कम से कम हमको ना ऐसे समझ लो कि पच्चीस, बीस, पच्चीस मार्क्स मिल जाएंगे। फिर नेक्स्ट एक घंटा वहां पे ट्राई करो कि थर्टी, थर्टी फाइव मार्क्स कवर करे, तो दो घंटे में अगर साठ मार्क्स का पेपर कवर होता है जो आपको आ रहा है, सीक्वेंस आप चेंज कर सकते हो, तो इनफ है। पहले दो घंटों में आपने अपना पासिंग तक तो सिक्योर कर लिया है, और अब एक घंटे में चालीस मार्क्स, अब जान डाल दो, जितना स्पीड बढ़ाना है बढ़ाओ, राइट। उसको भी आप स्ट्रेटेजिकली आधे आधे घंटे में डिवाइड कर सकते हो। जो नहीं आ रहा भाई पोस्टिंग करके आ जाएंगे, एटलीस्ट दो चार मार्क्स मिले। पूरा छोड़ोगे तो जीरो है, कुछ लिखेंगे तो कुछ मिलेगा। बहुत ही मैं ना स्टूडेंट वाली बात कर रहा हूं यहां पे, आज टीचर वाली बात ही नहीं हो रही है। जो एक दोस्त अपने दोस्त को बताता है भाई कि तू कैसे कर, क्योंकि मैं हर चीज, हर अटेम्प्ट, हर पेपर, हर क्वेश्चन, वो लॉ हो, अकाउंट्स हो, प्रैक्टिस जो लिखना है उसकी बात कर रहा हूं मैं, डिस्क्रिप्टिव के। हम चाहते हैं कि भाई एक तो अटेम्प्ट सब करना है माना, लेकिन भाई सब आधा आधा मत करो, कुछ पे एक्यूरेसी रखो और कुछ जब बिना छोड़े तो लास्ट के पंद्रह मिनट में मैं जितना आ रहा है उतना पोस्टिंग कर देता हूं। चलो पेपर अटेम्प्ट हुआ सौ का, लेकिन एक्यूरेट अटेम्प्ट हुआ सत्तर का, चलता है।
समझ में आ रहा है क्या? तो ऐसे कुछ प्लानिंग करो दोस्तों। वो तीन घंटे संभालना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि तुम्हारी बैच जो पिछले दो साल से, और मैं तुम्हारी भावना समझ सकता हूं, शायद इसमें कोई गलती तुम्हारी ना ही हो, पेपर ही नहीं लिखे तो सर वो स्पीड कम होने ही वाला है। बट दोस्तों इसका मतलब ये नहीं कि आप नहीं कर सकते। 60-70 एक्यूरेट और ट्राई करो मैक्स टू मैक्स अटेम्प्ट करने का। चलो अकाउंट की बात तो होगी, लॉ में सर कैसे करें, और थियरी पेपर में ना बहुत बार ये दिक्कत नहीं आती। अगेन अगर आपने प्रॉपर तीन घंटे को डिवाइड किया है स्ट्रैटेजिकली, फर्स्ट वन आवर, ये मेरा ओपिनियन है, आपके मार्क्स अलग हो सकते हैं कैसे आपको बनाना है, thirty marks, second one hour thirty marks, and then last के लास्ट सिक्सटी मिनट्स में जितना आपको हो रहा है, जितना आपको you know कि आ रहा है, लिखते जाइए लिखते जाइए, लेकिन सब ट्राई कीजिए कि कवर करो। सर आप इंटर का कुछ तो बोल रहे थे, हुआ था, मतलब एक टाइम मेरा कॉस्टिंग का पेपर था सीए इंटर का, उस अटेम्प्ट में मेरा एग्रीगेट रह गया था, 200 मार्क्स चाहिए थे मुझे, 193 मार्क्स से, वो अलग ही दर्द होता है जो मैं समझ सकता हूँ। 193 मार्क्स से 7 मार्क्स से इंडिविजुअल सब्जेक्ट में मैं पास था, सिर्फ एग्रीगेट में मेरा टोटल नहीं हुआ। क्या हुआ सर कि कॉस्टिंग का पेपर मतलब मैंने ज़्यादा प्रैक्टिस ही नहीं की थी ना, और क्या हुआ बताता हूँ, जो मैं बोल रहा हूँ गलतियाँ क्या होती है कि हम ना ऐसे टाइम नहीं देखते, लेकिन पेपर को घड़ी लेके जाते हैं और देखते अरे पंद्रह मिनट हुआ तो इस क्वेश्चन से ना आगे शिफ्ट करना, इतना मैं कैसे टाइम ले रहा हूँ। तो हम वो टाइम और हमारा क्वेश्चन इधर ना बहुत सारा ऐसे बोलते ना कि उलझन बुलझन चलती है, भाई क्या हो रहा है, मैं मैं इतना धीरे कैसे कर रहा हूँ, और उस चक्कर में पैनिक होके गलतियां हो जाती है ना। वो मैंने की थी, मैं टाइम देख रहा था, अरे 1.8 मिनट्स एक क्वेश्चन को, तो इससे ज्यादा कैसे, 20 मिनट का पहला कंपलसरी क्वेश्चन था, मुझे 50 मिनट लग गए, जबकि इतना नहीं लगना था, एक घंटे में मैं पहला 20 मार्क का ही क्वेश्चन कर पाया। मेरे को लगा तो फेल हो गया, अब बचा ही क्या, 80 मार्क बाकी, दो घंटे, हार्ट बीट बढ़ने लगते हैं। तुम्हारे साथ ऐसे ना हो दोस्तों, कुछ बिगड़ता नहीं है अपने वो ना कि जितना आप काम रहोगे उतना धीरे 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 उस तीन घंटे में क्या पता अगले दो घंटे बहुत सारी चीज़ें हो जाती है। जो मैंने गलती की थी, मुझे मैं पास हो गया लेकिन 46 47 मार्क्स आए थे, और जब मैंने पेपर मंगाया तो मैंने देखा कि वो टाइम के चक्कर में ना मैंने इतनी छोटी छोटी सिली मिस्टेक की थी कि जहाँ पे जिस पेपर में मुझे एग्जम्पशन मतलब 60 के ऊपर होने चाहिए थे, मेरे मेरा स्कोर 46 है और शायद वो 60 होते 46 के तो मेरे 7 मार्क्स का एग्जम्पशन निकल जाता, मतलब you know वो गैप निकल जाता और मैं पास हो जाता। ठीक है, बाद में हो गए पास, बट ये गलतियां नहीं होनी चाहिए। पहले से प्रिपेयर रहो कि 70-80 अच्छा है लेकिन प्रॉपर अटेम्प्ट करेंगे, ऐसा जरूरी नहीं कि 100 ही मार्क्स करें। हाँ करो, लेकिन स्ट्रैटेजी बताई मैंने, जो आ ही नहीं रहा है उधर तुम क्या ही करोगे, तो भाई एटलीस्ट थोड़ा बहुत पोस्टिंग करके आगे लास्ट के 15 मिनट में उसको मैंने अलॉट कर दिए थे, जितना आया उतना पोस्ट करके आओगा। ठीक है, लॉ में जो आ रहा है अच्छा करो, बीसीआर में जो आ रहा है अच्छे से अच्छे से लिखो, और फिर लास्ट के 30 मिनट ऐसे रख दो कि भाई जो मुझे फेंकना ही है, क्योंकि अटेम्प्ट तो पूरा ही करके आना है, जो आ रहा है पहले लिखो, जो नहीं आ रहा है बाद में, लेकिन लिखना पूरा है। खत्म हो गया। अब सर मैथ्स, अब क्या ही बताए, अगेन 100 के 100 एमसीक्यूज होने चाहिए क्या? नहीं। मेरे कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने सिर्फ 62 एमसीक्यूज अटेम्प्ट किए थे, बट एक्यूरेसी था 57 या कुछ तो मार्क्स मिले, एग्जैक्ट नहीं पता, लेकिन पास हो गए वो। मेरा और एक स्टूडेंट है बहुत ही खास, 54 ही अटे मतलब यू नो कि लिखे थे, एमसीक्यू सॉल्व किए थे, 54 ही मिले। सो, ये एक्यूरेसी होता है सर, ऐसा जरूरी नहीं कि आपने 100 मार्क्स का लिखा तो ही आप पास हो गए। मेरी बात समझ रहे हो? तो मैथ्स में अगर गलती से तुमको कुछ आ रहा था, अरे सर मेरे को 30 एमसीक्यूज आ रहे थे, ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ना शायद मैं उस वक्त आपसे बात ना कर पाऊँ, लेकिन अब जो मैं बता रहा हूँ ध्यान से सुनिएगा दोस्तों इसको, कि आपका 60-70 अटेम्प्ट होना मतलब आप फेल हो ऐसे बिल्कुल नहीं होगा। 54 अटेम्प्ट करके बच्चे उतने मार्क्स ला सकते हैं, एक्यूरेसी मैटर करता है दोस्तों। ये 12वीं का बीकॉम का पेपर नहीं कि तुम हर पेपर 100 मार्क्स का लिख के आओगे। मैं चाहूंगा कि लिखो, बट नहीं होता तो भाई वहां पे हमको थोड़ा सिचुएशन को संभालना पड़ेगा, अपने आप को 3 घंटे में संभालना पड़ेगा, पैनिक नहीं होना है। बेस्ट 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 टाइम को डिवाइड करके चलते जाओ, खत्म करोगे। लेकिन सर आप अगर 40 ही मार्क का लिख के आओगे तो फिर 1-2 मार्क्स तो नीचे ऊपर होगा ही। ट्राई करो 60 70 80 अच्छा अटेम्प्ट है, डरो मत। एक दिन में आप स्पीड नहीं बढ़ा सकते, I know, but sir इन कुछ बातों बातों का तुमको ना अगर एग्जाम में अगर तुमने वीडियो सुना है, तुम्हारे दोस्तों को भेजा हुआ है, तो शायद ये बात तुम्हें मोटिवेट करेगी कि नहीं यार चलो मेरा 60-70 अटेम्प्ट हो रहा है, अभी आधा घंटा बाकी है तो मैं ट्राई करूंगा एटलीस्ट और 20-30 मार्क का उसमें लेके आऊँ। और अगर डिपेंड्स कि कैसे आप करते हो उस चीज़ को, लेकिन 70-80 अच्छा अटेम्प्ट है अगर आप एक्यूरेसी के साथ हो, mark my word accuracy. Basic marks ठीक है, जितना लिखा उतना लिखा। तो सर जो बहुत पेपर सॉल्व कर रहे अच्छी बात है, नहीं कर रहे अब कुछ नहीं कर सकते, अब फोकस करो कि पैनिक होके गलतियां मत करना, आराम से चलने दो, जो कर रहे हो सही कर रहे हो। सर इकोनॉमिक्स का क्या बताऊं मैं, इकोनॉमिक्स में तो सर ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें टाइम बचता है, क्योंकि सर वो हो जाता है इजीली, राइट, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं। अगेन सर 100 में से 100 अटेम्प्ट भी करना है क्या? नहीं, आपको 80 एक्यूरेट आ रहे हैं, 80 कर लो, क्योंकि ऐसे भी आपको पता है कि अकाउंट इतना करने के बाद भी 70-80 लिखा है, तो सर ये थोड़ी ना जरूरी कि एमसीक्यूज हर ही अटेम्प्ट करना है, नेगेटिव मार्किंग है वहां पे, तो लालच में मत आना। समझ में आ रहा है दोस्तों? हाँ, फिर किसी को रिस्क लेना ही है सर, क्या ही फर्क पड़ता है, 4 अगर गलत हुए तो 1 मार्क्स जाएगा, लेकिन 4 में से 2 सही आ गए तो 1.5 मिल रहा है ना, करो कैलकुलेशन तुम्हारे हिसाब से। बट दोस्तों मेन इशू टाइम मैनेजमेंट, वो 3 घंटे में अपने आप को जितना काम रख सकते हो रखो, स्ट्रेटेजी देखो, लेकिन हर 2-2 मिनट में घड़ी के पास मत देखो। पहले से एक सीक्वेंस कर लो कि यार वो प्लान ए प्लान बी रखना अपने साथ, कि पहले एक घंटे में 25-30 मार्क्स है, अच्छी बात है, 35 वगैरह, फिर धीरे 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 सेवेंटी एट्टी का एक्यूरेट अटेम्प्ट हो रहा है, अच्छी बात है, फिर जितना आएगा उतना लिखूंगा, बिल्कुल भी पैनिक नहीं हो रहा है। बीस बीस मार्क का छूट रहा है सर, अब मैं तो फेल हो गया, नहीं, पास होते हैं फिफ्टी फोर फिफ्टी फोर बताया, बताया मैंने आपको एग्जाम्पल। बिल्कुल गिव अप नहीं करने का। कुछ कुछ बच्चे मैथ्स के पेपर के बाद गिव अप कर देते हैं, अरे सर अभी साठ अटेम्प्ट हुए अब तो मैं नहीं, नहीं होगा या नहीं होगी पास। इको के पेपर की पढ़ाई नहीं करते और बाद में पता चला कि मैथ्स में भी पास, सब में पास, इको अच्छा सा कर लेते तो एग्रीगेट निकल जाता। लास्ट पेपर तक जुड़े मतलब डटे रहो, कोई गिव अप नहीं करेगा, कोई ओवर थिंकिंग नहीं करेगा। अब पेपर बाय पेपर बात चालू हो गई है, अब सिर्फ अकाउंट, फिर सिर्फ लॉ, फिर सिर्फ मैथ्स और सिर्फ सिर्फ इको, मतलब वही सब्जेक्ट उस पर्टिकुलर दिन में रहेगा। आप बिल्कुल बच चुका है दोस्तों, सिर्फ खुद से गलती मत, हिट विकेट मत हो जाना। इंस्टीट्यूट पेपर निकाली भंगार सबकी लगेगी, अपने आप से गलतियां नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब मुझे नहीं पता कि शायद तुमको ये यूजफुल रहा कि नहीं, बट ये कुछ बातें थी जो मेरे, मुझे शायद आपको लगा कि मैं बता दूं, जिससे जो राइटिंग स्पीड का इशू है, जो पेपर कंप्लीट न होने का इशू है, इतना बड़ा नहीं कि तुमको वो पास होने से रोक दे, क्योंकि फिफ्टी परसेंट मार्क्स चाहिए। एक्यूरेसी अगर सेवेंटी एट्टी परसेंट हर पेपर में रही कंप्लीशन की और आंसर की भी, तो सिक्सटी परसेंट के अबो मार्क्स मिल जाते हैं, जो अच्छी बात है। और सारी भावनाओं में समझता हूँ तुम छः महीने में बहुत कम टाइम में यहाँ तक तुमने करेज दिखाया कि तुम कुछ करो, और इसके लिए तुम्हें अप्रिशिएट करना चाहिए। अब जो होगा वो आपकी मेहनत, आपके मॉम डैड का आशीर्वाद और ऊपर वाले की कुछ दया है ना, और आईसीआई का भी थोड़ा सपोर्ट अगर थोड़ा इजी पेपर निकाले तो। बट एनीवेज आप अच्छा करोगे, इसी मैसेज के साथ रुकता हूँ दोस्तों। Thank you so much, all the best. अपना बेस्ट देना, गिव अप मत करना। ये छोटी सी एग्जाम है जो आपके ज़िंदगी से या आपके you know कि बहुत गुण ज़्यादा मायने नहीं रखती। पैनिक मत होना, तुम्हारी लाइफ, तुम्हारा होना कि तुम्हारा अच्छे से हैप्पीली होना कि जीना, ये ज़्यादा मायने रखता है। ये एक एग्ज़ाम है जो साल में दो बार आती है, तो कुछ गलत थॉट भी दिमाग में मत आने देना। इसी बार हम क्लियर करेंगे, बट ठीक है, एक एग्ज़ाम ही है तो एग्ज़ाम की तरह ही ट्रीट करेंगे, ज़्यादा वैल्यू नहीं देंगे। तुम बहुत ज़्यादा प्रीशियस हो, ठीक है। चलो, thank you so much, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत।